अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद तलहा, आप लोग देख रहे हैं Talha's Physics Academy। आज हम लोग class 11 Chemistry के न्यूमेरिकल सॉल्व करने वाले हैं और चैप्टर नंबर 1 हमारा कंटिन्यू है, Stoichiometry कंटिन्यू है। लास्ट लेक्चर के अंदर हम लोगों ने क्वेश्चन 1, 2 और 3 सॉल्व किए थे और आज जो है हम बाकी के जो 3 रिमेनिंग क्वेश्चन हैं उन्हें सॉल्व करने वाले हैं। सो, आज का हमारा पहला सवाल होगा क्वेश्चन 4, 1.6 ग्राम सैंपल ऑफ गैस। कोई भी गैस है जिसका इतना मास हमें गिवन है 1.6 ग्राम और वो ऑक्यूपाई करता है Volume, Volume जो ऑक्यूपाई कर रहा है वो है 1.12 decimetre cube. Determine the molar mass of the substance. हमें इस सब्सटेंस का molar mass मालूम करना है। ठीक है जी, मास गिवन है, Volume गिवन है और इसकी मदद से हम लोग मालूम करेंगे molar mass, यानी कि जिस भी गैस की बात हो रही है उसका एक मोल, ठीक है ना, कितने मास का होगा ये हमें मालूम करना है। यानी कि एक मोल कितने मास का होगा वो हमें मालूम करना है। अगर आ, वो जो 1.6 ग्राम गैस है वो ऑक्यूपाई करती है 1.12 डेसीमीटर क्यूब ऑफ Volume. ठीक है जी, तो देखो आ, पहले मैं डेटा आपको क्लियर कर दूं। डेटा के अंदर सबसे पहले हमें जो है वो उस गैस का मास गिवन है, तो ये आ जाएगा हमारे पास मास ऑफ गैस, ये स्मॉल एम से शो करेंगे और ये गिवन है 1.6 ग्राम के बराबर। और वही गैस जब इतने ग्राम की होती है तो वो कितना Volume ऑक्यूपाई करती है, Volume ऑफ गैस ये आ जाएगा बराबर वी के, और वो कितना है, वो है 1.12 डेसीमीटर क्यूब। एंड हमें क्या मालूम करना है, हमें मालूम करना है उसका molar mass, ठीक है ना, उसके एक मोल का मास कितना होगा, जिसे हम शो करते हैं कैपिटल एम से। ठीक है जी, तो मेन हमारा डेटा इस किस्म का बन जाएगा और जस्ट अब उसको सॉल्व कर लेते हैं क्या मामला है। तो सबसे पहली बात यह है कि हम लोग मालूम करना चाह रहे हैं molar mass. Molar mass आपको किस फार्मूले में मिलेगा, वो मिलेगा आपको जो मोल की डेफिनेशन है ना उसमें, according to the definition of mole. अगर हम मोल की डेफिनेशन को इस्तेमाल करते हैं तो मोल बराबर होता है mass divided by molar mass. यहाँ से आप molar mass को अलग कर लो तो mass divided by number of mole से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो मास तो हमें मालूम है ना 1.6 है, number of moles निकालने पड़ेंगे आपको। अब number of moles के लिए जो Volume है ना इसको यूज़ करो। देखो एक बात हम जानते हैं कि अगर एक मोल होता है ना किसी भी गैस का तो वो कितना Volume ऑक्यूपाई करता है, वो Volume ऑक्यूपाई करता है 22.4 डेसीमीटर क्यूब। तो अगर मैं मालूम करना चाहता हूँ कि एक डेसीमीटर क्यूब कितना हो जाएगा, तो एक डेसीमीटर क्यूब की वैल्यू अगर निकालेंगे तो ये आ जाएगा 1 डिवाइड बाय 22.4। तो अगर मैं डिवाइड करता हूँ 1 डिवाइड बाय 22.4 तो ये आंसर आता है हमारे पास 0.044। ठीक है ना। अब हमें 1 डेसीमीटर क्यूब का पता लग गया कि एक डेसीमीटर क्यूब के अंदर कितने मोल आ सकते हैं, और फिलहाल हमें कितने गिवन है, हमें गिवन है 1.12। तो हम क्या करेंगे, दोनों तरफ 1.12 मल्टीप्लाई कराएंगे, तो इसका मतलब अगर Volume इतना होता है तो number of moles हो जाते हैं 0.0 four four into one point one two, point zero four four into one point one two, ये बराबर आ जाएगा हमारे पास आ, कितना, zero point zero four nine two eight भी आ रहा है, चलो फोर नाइन तक काफ़ी है। इसका मतलब अगर Volume इतना होता है, अगर Volume होता है one point one two decimetre cube, अगर Volume इतना होता है तो number of moles इतने हो जाते हैं, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ गए, number of moles. अब इक्वेशन नंबर वन में अगर वैल्यू पुट करेंगे तो सिंपली आंसर आ जाएगा। उस गैस का molar mass बराबर होगा, मास है 1.6 डिवाइड बाय उसके कितने मोल बन रहे हैं 0.049, तो हम करेंगे 1.6 डिवाइड बाय 0.049, ये बराबर आ जाएगा हमारे पास 32.6 के, ठीक है। यानी कि उसका जो molar mass होगा वो होगा 32.6 ग्राम पर मोल, ठीक है ना। बुक में आपको 32 नज़र आएगा और 32 इस तरीके से कि अगर आप ये सारी वैल्यूज यूज़ कर लो डेसिमल के बाद तो वो 32 के बराबर आ जाएगा। लेकिन मेन बात यह है कि आप कॉन्सेप्ट समझ जाइए। अगर आपको मास और Volume गैस का गिवन हो और molar mass मालूम करना हो तो सबसे पहले आपने ये देखना है कि नंबर ऑफ मोल कितने बन रहे हैं। मास को नंबर ऑफ मोल से डिवाइड करा के आंसर आ जाएगा, ठीक है। 32 ग्राम उसी तरीके से आ रहा है, डेसिमल के बाद सारी वैल्यूज अगर यूज़ करोगे। Next question number five, silver sulphide Ag2S एक एंटी माइक्रोबायल एजेंट है और किसी एक्सपेरिमेंट में इतने ग्राम जो है वो silver sulphide के इस्तेमाल किए गए हैं, रिएक्ट हो रहे हैं with excess of hydrochloric acid. Hydrochloric acid जो है वो एक्सेस में है और ये रिएक्शन आपके सामने बना हुआ है। सबसे पहले हमें क्या मालूम करना है? सबसे पहले हमें मालूम करना है mass of AgCl form, कितना AgCl form होगा सबसे पहले हमें वो मालूम करना है। और सेकंड पार्ट में क्या लिखा है? सेकंड पार्ट में लिखा हुआ है Volume मालूम करना है H2S गैस का at standard temperature and pressure, और हमें मास गिवन है, मास आ गया सिल्वर का और यहाँ पर सल्फर आ गया 32 ग्राम पर मोल के बराबर, ठीक है। बड़ी आसान सी बात है, ठीक है। तो पहले एक्सप्रेशन लिख लेते हैं अपने पास, फिर सॉल्व करने में आसानी हो जाएगी। क्वेश्चन फाइव एक्सप्रेशन क्या है? एक्सप्रेशन में Ag2S ये आ रहा है Ag2S और ये रिएक्ट कर रहा है with excess of hydrochloric acid 2HCl। नतीजे में बन गया हमारे पास सिल्वर क्लोराइड AgCl और ये आ गया हमारे पास H2S, H2S, ठीक है ना। ये रिएक्शन है हमारे पास और हमें दो चीज़ें मालूम करनी है, एक तो मास ऑफ AgCl और Volume of H2S। पहली बात जो मालूम करनी है वो है mass of ये आ गया सिल्वर क्लोराइड, ठीक है, इसका हमें मास मालूम करना है और Volume जो हमें चाहिए, Volume हमें चाहिए H2S का, ठीक है, Volume यहाँ से आएगा। बाकी डेटा जो है वो बुक से देख देख के सॉल्व करते रहेंगे। अब सबसे पहली बात यह है कि हमें जो है ना यहाँ पर देखना है कि कितने मोल, आ, कितना मोल प्रोड्यूस कर रहे हैं, कितने मोल ऑफ रिएक्टेंट कितना मोल प्रोड्यूस कर रहे हैं प्रोडक्ट का। तो सबसे पहली बात यह है, इसी रिएक्शन को अगर देखें तो एक मोल किस चीज़ का, एक मोल हमारे पास silver sulphide का क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो प्रोड्यूस कर रहे हैं 2 moles of silver chloride, ठीक है ना। देख लो यहाँ पे एक मोल प्रोड्यूस कर रहा है, इसका एक मोल इसके 2 मोल बना रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि हमें जहन में रखना है 2 मोल्स बनेंगे, आ, किसके, सिल्वर क्लोराइड के। अब Ag2S के मोल कितने बन रहे हैं उनको देखना पड़ेगा। तो हम कैलकुलेट करेंगे number of moles, फिर मल्टीप्लाई करा देंगे, प्रॉब्लम वैसे ही सॉल्व हो जाएगी। तो क्या क्या गिवन था हमें, हमें mass of Ag2S given है, ठीक है, और इसका molar mass निकाल लेंगे इजीली। यहाँ पर हमें सिल्वर का कितना गिवन है, सिल्वर का आ गया है 108 और ये आ गया 32, 108 और 32। Number of moles निकालने के लिए पहले हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए उसका molar mass, ठीक है, Ag2S का molar mass निकालना पड़ेगा। तो सिल्वर यहाँ पर 2 हैं और सल्फर वाले को ऐड करना पड़ेगा, दोनों के में गिवन 108 और 32, ये आ गया 108 और 32। इसको प्लस कर लेते हैं, 2 मल्टीप्लाई बाय 108, ये बराबर आ गया 216 और फिर इसमें प्लस कर देंगे 32, ये आ जाएगा 248। Molar mass हमारे पास आ जाएगा कैपिटल एम 248 ग्राम के बराबर, ठीक है जी। मास हमें कितना गिवन था उसकी मदद से हम लोग निकाल लेंगे number of moles. तो number of moles बराबर होते हैं किसके, number of moles बराबर होते हैं mass divide by molar mass. Mass हमें गिवन है Ag2S का 24.8, 24.8 और molar mass हमें गिवन था, आ, 248 ग्राम के बराबर, यानी कि number of moles कितने बन गए 0.1 मोल। तो थियोरेटिकली हमें ये पता चल रहा है कि 0.1 मोल मौजूद हैं Ag2S के, और इधर लिखा हुआ है कि अगर Ag2S का एक मोल होता है तो 2 मोल बनाता है। तो इसी मदद से हम क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। नाउ अगर मैं मालूम करना चाहता हूँ कितने मोल्स बन गए सिल्वर क्लोराइड के, moles of silver chloride, एक मोल Ag2S का 2 मोल बनाता है, तो इसका मतलब अब बनेगा 0.1 इंटू 2, ठीक है ना, 2 मोल बना रहा है, मल्टीप्लाई बाय 2 करके ये आंसर आ जाएगा हमारे पास 0.2 मोल किस चीज़ के, moles of सिल्वर क्लोराइड। अब प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम ये थी कि हमें मालूम करना था mass of silver chloride. Mass of silver chloride easily मालूम कर सकते हैं आ, अगर हमें जो है वो उसके मोल मिल जाते। बस अब इसको यूज़ करेंगे। तो नाउ हमें पता है, अगर मैं मालूम करना चाहता हूँ mass of silver chloride AgCl, तो मास बराबर होता है या नंबर ऑफ मोल बराबर होते हैं mass divide by molar mass. Rearrange करेंगे तो मास बराबर आता है number of mole divide by molar mass. सिर्फ molar mass का मसला है, एक ही साथ निकाल लेंगे। आ, मोल कितने बने थे? मोल बने थे 0.2 और molar mass हमें निकालना है किस चीज़ का? सिल्वर क्लोराइड का। तो सिल्वर हमें पता है 108 और इसमें प्लस कर देंगे 35.5। 108 प्लस 35.5 ये बराबर आएगा 143.5। 0.2 into 143.5 and this multiply by 0.2, ये आ गया हमारे पास 28.7 ग्राम। ठीक है जी, तो इतना जो है वो मास बनेगा हमारे पास। किस चीज़ का मास है ये? मास ऑफ सिल्वर क्लोराइड, जो कि पहली चीज़ हमें रिक्वायर्ड थी, हमने मालूम कर ली। ठीक है जी, तो सबसे पहले स्टार्ट हमने कहाँ से करा? स्टार्ट हमने करा कि भाई इसका एक मोल इसके दो मोल बनाते हैं, तो देख लेते हैं कि गिवन कितने मोल हैं। तो गिवन मास से गिवन मोल निकाल लिए तो मल्टीप्लाई बाय टू करके 0.2 आ गया। जैसे ही मालूम हो गया कि अच्छा भाई दो ज़ीरो पॉइंट टू मोल बन रहे हैं, अगेन उसी फॉर्मूले को इस्तेमाल करके mass of silver chloride find कर लिया। नेक्स्ट हमें क्या मालूम करना है? नेक्स्ट पार्ट में हमें मालूम करना था volume of H2S gas, जो H2S प्रोड्यूस हो रही है हाइड्रोजन सल्फाइड, उसका कितना जो है वो वॉल्यूम बन रहा होगा, ये हमें मालूम करना है। ठीक है जी, अब दोबारा से वही रिलेशन देखो आप ज़रा, यहाँ पर आ, एक मोल किस चीज़ का, एक मोल जो silver sulphide का था Ag2S का, वो बना रहा था एक मोल किसके, एक मोल बना रहा था H2S gas के, है ना। ये देख लो एक एक मोल बना रहा है। अगर एक मोल बना रहा है तो इसका मतलब अभी फ़िलहाल Ag2S के कितने मोल निकल आए थे, 0.1 मोल निकल के आए थे। ये Ag2S के 0.1 मोल निकल के आए थे। इसका मतलब क्या हो गया, 0.1 मोल हैं अगर Ag2S के, तो अब हाइड्रोजन सल्फाइड के कितने मोल बन रहे हैं, हाइड्रोजन सल्फाइड के भी बनेंगे 0.1 मोल। अब बात हो रही है वॉल्यूम की। जैसा कि हम जानते हैं किसी भी गैस का एक मोल कितना ऑक्यूपाई करता है, ऑक्यूपाई करता है 22.4 डेसीमीटर क्यूब। तो इसका मतलब 0.1 मोल कितना ऑक्यूपाई करेगा, 0.1 मल्टीप्लाई बाय 22.4, ये बराबर आ जाएगा हमारे पास 2.24 डेसीमीटर क्यूब। ये किस चीज़ का वॉल्यूम है, ये आ गया हमारे पास volume of H2S gas, जो गैस थी हमारे पास H2S, उसका Volume आ गया। तो दो चीज़ें रिक्वायर्ड थी, ये भी मालूम हो गई, ये भी मालूम हो गई। ठीक है जी, अगला सवाल देखें। इस चैप्टर का आखिरी न्यूमेरिकल है, उसके ये छः पार्ट हैं। Calculate each of the following quantities. ठीक है, हमें बहुत सारी quantities गिवन है और उनकी मुख्तलिफ चीज़ों को मालूम करना है, जैसे कि इतने मास में कितने मोल हैं। आसान चीज़ है, ये आसान है और छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले moles निकालने हैं 6.4 gram of SO2। Question number 6 का पार्ट 1 हमें निकालने हैं number of moles. ठीक है, number of moles मालूम करने हैं, डेटा इसी तरीके से बनाते रहेंगे। और मास कितना है 6.4 gram. Mass of sulphur dioxide ये हमें कितना गिवन है, ये गिवन है, आ, 6.4 ग्राम। तो एक ही तरीके का है, उसी को फॉलो करना है। बहुत, बहुत सारे ऐसे सवालों को हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। तो नंबर ऑफ मोल कैसे मालूम किए जा सकते हैं? नंबर ऑफ मोल मालूम किए जा सकते हैं mass divided by molar mass. इसका मतलब ये हुआ कि हमें सिर्फ मास तो गिवन है, molar mass calculate करना पड़ेगा, एक ही साथ कर लेंगे। बात हो रही है सल्फर की, तो ये आ गया 32, और फिर बात हो रही है ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन का होता है 16 और ये हो गया 2, कितना हो गया 32, 32, 64। तो 6.4 डिवाइड बाय 64, 6.4 डिवाइड बाय 64 बराबर होता है 0.1 मोल के। ये हमें कैलकुलेट करना था, इसका मतलब जो नंबर ऑफ मोल हैं वो आएंगे 0.1 मोल। नेक्स्ट मास इन ग्राम, ठीक है, ethyne के 4.5 moles गिवन है और हमें मास मालूम करना है। तो जैसे do as directed होते हैं ना, ये इंग्लिश के अंदर बिल्कुल वैसे ही है। हमें मालूम करना है मास इन ग्राम, ठीक है ना, शर्त है ग्राम के अंदर सॉल्व करना है। 4.5 मोल है, number of moles of किसके गिवन थे, ethyne के, C2H2, और वो गिवन है 4.5 moles के बराबर, 4.5 moles, ठीक है ना। moles को हम लोग स्मॉल एन से शो करते हैं। फिर वही formula इस्तेमाल करना है, लेकिन इस मर्तबा हमें मास मालूम करना है। तो जैसे कि हम जानते हैं नंबर ऑफ मोल बराबर होता है mass divide by molar mass. इस मर्तबा आपको मास कैलकुलेट करना है, तो नंबर ऑफ मोल को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा molar mass से। number of moles हैं 4.5, molar mass निकालना पड़ेगा C2H2, 2 और कार्बन का कितना, कार्बन का होता है 12 प्लस हाइड्रोजन की बात हो रही है, हाइड्रोजन का 1 और मल्टीप्लाई बाय 2, तो ये कितना हो जाएगा 4.5, मल्टीप्लाई बाय 24 और प्लस 2, ये हो जाएगा 26। सो 26 इंटू 4.5 ये बराबर आता है 117 ग्राम के।
मालूम करना था मास ऑफ, uh, ethyne और वो आ गया 117 ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 होगा, ये नंबरिंग आगे पीछे हो रही है, ठीक है, या चलो जो बुक में नंबरिंग है मैं उस नंबरिंग से सॉल्व करवाता हूँ। Volume मालूम करना है इतने ग्राम ऑक्सीजन का स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर पे। बुक के मुताबिक ये पार्ट 4 है तो मैं भी पार्ट 4 ही लिख रहा हूँ। हमें मालूम करना है Volume of oxygen, ठीक है ना, ऑक्सीजन कितना Volume ऑक्यूपाई कर रहा है वो मालूम करना है, और उसका, अ, सेंटीमीटर क्यूब में ना, डेसीमीटर क्यूब में नहीं, याद रखिए Volume हमें चाहिए सेंटीमीटर क्यूब में, उसको कन्वर्ट कर लेंगे। और मास हमें गिवन है 38.4, मास 38.4, 38.4 ग्राम के बराबर। अब देखो सिंपल सी लॉजिक है, एक मोल गैस कितना Volume ऑक्यूपाई करती है उसी तरीके से हमें Volume को जो है वो निकालना पड़ता है। तो सबसे पहले number of mole निकालने पड़ेंगे। फर्स्ट स्टेप में हम देखेंगे कि इसके कितने number of moles गिवन है, उसके बाद ही सॉल्व हो पाएगा। और number of moles होता है mass divided by molar mass. Mass given था 38.4 डिवाइडेड बाय molar mass चाहिए ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का 16 मल्टीप्लाई बाय 2 32, सो 38.4 डिवाइडेड बाय 32, ये आ जाएगा 1.2 मोल। ठीक है जी, अब जैसे ही आपको मोल मिल गए अब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। याद रखिए आंसर तो सेंटीमीटर क्यूब में चाहिए, पर फिलहाल मैं डेसीमीटर क्यूब में बता रहा हूँ आपको। एक मोल गैस का ऑक्यूपाई करता है 22.4 डेसीमीटर क्यूब, ठीक है ना, एक मोल। फिलहाल कितने मोल हैं? फिलहाल है 1.2 मोल। तो 1.2 मोल का मतलब हो गया 1.2 मल्टीप्लाई बाय 22.4, हो जाएगा 1.2 मल्टीप्लाई बाय 22.4 is equal to 26.88 decimetre cube. ठीक है ना, इसका मतलब जो 1.2 मोल होगा ऑक्सीजन का वो इतना Volume ऑक्यूपाई करेगा। अब डेसीमीटर क्यूब से हमें कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर क्यूब में। सो एक डेसीमीटर क्यूब बराबर होता है 1000 सेंटीमीटर क्यूब के। ठीक है जी, तो अभी हमें सिंपल सा काम करना पड़ेगा। हमें क्या करना है, एक डेसीमीटर क्यूब अगर इतने सेंटीमीटर क्यूब होता है तो 26.88 मल्टीप्लाई बाय 1000 करेंगे, आंसर आ जाएगा हमारे पास 26880 सेंटीमीटर क्यूब। ये आ गया हमारे पास Volume ऑक्सीजन का।
अगला सवाल number five, number of molecules चाहिए, मॉलिक्यूल्स की तादाद चाहिए, उसमें भी एक रिलेशन इस्तेमाल होता है। वाटर के आ, कितना मास है, 126 ग्राम, पांचवा पार्ट है, पांचवा पार्ट है हमारे पास, मास गिवन है, मास ऑफ वाटर एम कर देता हूँ 126 ग्राम के बराबर, 126 ग्राम। और number of molecules हमें कैलकुलेट करने हैं, number of molecules, number of molecules को कैपिटल एन से शो करते हैं। और याद रखो यहाँ पे भी रिलेशन वही है कि अगर आपको एक मरतबा मोल की तादाद पता लग जाए तो उससे number of molecules निकल सकते हैं, क्योंकि एवागैड्रोस कांस्टेंट बताता है कि एक मोल में कितने मॉलिक्यूल्स होते हैं। तो सबसे पहली बात जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हम ध्यान रखेंगे कि सबसे पहले हम ये निकाल लेते हैं कि इसके number of moles आखिर हैं कितने। और number of moles के लिए फिर वही बात, mass divided by molar mass, mass को डिवाइड करना पड़ेगा molar mass से। तो मास हमें गिवन है 126 डिवाइडेड बाय वाटर का molar mass कितना होता है, हाइड्रोजन के दो, ऑक्सीजन के 16, ये हो गए 18, ठीक है ना। वाटर का हाइड्रोजन के दो और इसके 16, 18 ग्राम। 126 डिवाइडेड बाय 18, ये आ रहा है बराबर 7 के। इसका मतलब 126 ग्राम के अंदर सात मोल होते हैं पानी के, ठीक है जी। अब बाकी बात मॉलिक्यूल कितने हैं, तो याद रखिए एक मोल में अगर एक मोल होता है तो उसमें 6.023 ten raise to the power 23 molecules होते हैं, ठीक है ना। ये हमें पता ना एवागैड्रोस कांस्टेंट। यहाँ पर गिवन है सेवन मोल, तो अगर मैं मालूम करना चाहता हूँ सेवन मोल्स में कितने पार्टिकल हैं तो this value multiply by seven करना पड़ेगा। 6.023 ten raise to the power 23, 6.023 ten raise to the power 23, और इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सेवन से। ये आंसर आएगा हमारे पास 4.21 ten raise to the power 24 molecules, ठीक है। ये पूरे मॉलिक्यूल्स का आंसर आ जाएगा। डेसिमल शिफ्ट भी कर सकते हो तो एक्सपोनेंट 23 हो जाएगा। ये क्या सिंबल दिया था मैंने number of molecules को, कैपिटल एन के बराबर। नेक्स्ट है हमारे पास sixth part, mass of gram. अच्छा, इतने एटम्स हैं sodium के, तो बताइए मास कितना होगा, ठीक है ना। अभी आपने मास से मॉलिक्यूल्स निकाल लिए, अब number of molecule से मास फाइंड करना है। Mass of sodium number six मालूम करना है हमें, Mass of sodium, sodium का मास चाहिए, एम से शो कर देंगे, और number of molecules हमें गिवन है, Number of molecules कितने हो गए? number of molecules को कैपिटल एन से शो करते हैं। Four point eight ten raise to the power twenty four, four point eight ten raise to the power twenty four molecules. ठीक है जी, वही सोल्यूशन दोबारा से। सबसे पहले मोल देखो कितने हैं, इतने मॉलिक्यूल के अंदर कितने मोल आ जाएंगे। जब मोल आ जाएगा तो मोल की मदद से मास निकालना कोई मुश्किल काम नहीं है। याद रखिए एक मोल कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई, कितने number of molecules होते हैं एक मोल में? Six point zero two three ten raise to the power twenty three molecules होते हैं एक मोल के अंदर। इसका मतलब अगर number of molecule से निकालें, एक मॉलिक्यूल में कितने मोल होते हैं, so one divided by six point zero two three ten raise to the power twenty three, तो हमें पता लग जाएगा एक मॉलिक्यूल कितने मोल बनाता है। One divide by this value, one divide by six point zero two three ten raise to the power twenty three, ये आ जाएगा हमारे पास one point six six ten raise to the power minus twenty four. ये आ गया एक मॉलिक्यूल के number of मोल। अब मॉलिक्यूल कितने गिवन है? मॉलिक्यूल की तादाद गिवन है four point eight ten raise to the power twenty four molecules. अब इतने मॉलिक्यूल मिलकर कितने मोल बनाएंगे? डिवाइडेड बाय, बल्कि डिवाइड तो करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा सीधा मल्टीप्लाई करा देंगे। ये जो वैल्यू लिखी हुई नज़र आ रही है आपको one point six six ten raise to the power minus twenty four, अगर इधर समझ लो four point eight twenty four multiply किया तो इधर भी करा दिया four point eight ten raise to the power twenty four. ठीक है, एक्सपोनेंट्स तो ख़त्म हो जाएंगे, प्लस और माइनस, सिर्फ जो वैल्यू हमारे पास बचेगी वो बचेगी one point six, one point six six, और इसको हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे? 4.8 से। ये आ गया 7.96। ठीक है, ये आ गया कितना? 7.96 मोल्स। इसका मतलब इतने जो मॉलिक्यूल्स हैं ना वो मिलके कितने मोल बनाते हैं? वो इतने मोल बनाते हैं। जैसे ही मोल की वैल्यू मिल गई, हमें तो मास निकालना था। मोल बराबर होता है mass divide by molar mass. Rearrange करेंगे, एम की वैल्यू चाहिए तो number of moles को molar mass से मल्टीप्लाई कराएंगे। 7.96 मोल बन रहे हैं और Mass sodium का कितना होता है? 23। तो सिंपल सा काम हमें करना है कि हमें मल्टीप्लाई करना है 7.96 multiply by 23, it is equal to one eighty three, one eighty three point zero eight. ये आ गया हमारे पास मास इन ग्राम्स।
ओके, लास्ट है हमारे पास six, number of formula units. Formula units पता करने हैं हमें, आ, किसके अंदर, 333 ग्राम ऑफ कैल्शियम क्लोराइड के अंदर। नंबर ऑफ formula units यानी कितने होंगे, आ, number of molecules या नंबर ऑफ एटम्स, तो वो हमें कैलकुलेट करने हैं इतने ग्राम के अंदर। क्वेश्चन नंबर 6, तो डेटा में गिवन है कि नंबर ऑफ formula units कितने बनेंगे, ये हमें मालूम करना है, एन से शो करेंगे। और गिवन क्या है हमें, और गिवन है हमें उसका मास 333 ग्राम, मास ऑफ कैल्शियम क्लोराइड CaCl2, इसका मास गिवन है और वो है, अ, three three three, three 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 gram के बराबर। ठीक है, इस मरतबा मास की मदद से हमें number of molecules निकालने हैं। अ, मेथड वही है, सबसे पहला अहम काम ये होता है कि हमें नंबर ऑफ मोल निकालने पड़ेंगे। तो number of moles, number of moles निकालने के लिए mass divide by molecular mass, mass divide by कितना है, मोल का मास कितना है, तो ये है 333 डिवाइडेड बाय कितना बनेगा हमारे पास कैल्शियम क्लोराइड, कैल्शियम का 40 और plus, uh, C L two, C L two two multiply by chlorine का हो गया 35.5। सिंप्लीफाई करेंगे तो 333, 35.5 मल्टीप्लाई बाय 2 प्लस 40, 111 आ जाएगा। इसका मतलब कितने मोल बन गए हमारे पास, मोल की तादाद आ गई 3 मोल। ठीक है, मोल पता लग गया तो बाकी तो बहुत ही आसान सी बात है। एक मोल के अंदर कितने formula units होते हैं, एक मोल के अंदर होते हैं 6.023 ten raise to the power 3 particles, और यहाँ पर गिवन है 3 मोल, तो 3 मोल के लिए क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई बाय 3 कराएंगे। 3 मल्टीप्लाई बाय दिस वैल्यू जो कि है 6.023 ten raise to the power 23, 3 multiply by 6.023 ten raise to the power 23, ये बराबर आ गया 1.806। हमें निकालने हैं एन, one point zero, uh, one point eight zero ten raise to the power 24 formula units, ये होंगे इतने मोल के अंदर। ठीक है जी, यही चीज़ रिक्वायर्ड थी, ये हमारा आंसर है, 1.80 लिखा हुआ है। ठीक है जी, तो इस तरीके से Stoichiometry के जो 6 न्यूमेरिकल थे हमने उनको डिटेल में सॉल्व करा। आई होप समझ में आ गए होंगे। कोई क्वेरी है तो लिखना कमेंट सेक्शन में, मैं इंशाल्लाह रिप्लाई करूंगा। That's all for this lecture. अल्लाह हाफिज़।